Hello students, in this video I am going to teach you about element, mixture and compound. But first you will learn about element. मैं आपको इस वीडियो में Element, mixture and compound के बारे में समझाने जा रहा हूँ। आइए सबसे पहले Element के बारे में जानें। Element को तत्व भी कहते हैं हिंदी में। Element is the purest and simplest substance that can not be divided into any other matter by any method. इसे आप हिंदी में सुने, तत्व शुद्धतम और सरलतम पदार्थ होता है जिसे किसी भी प्रकार के द्रव्य में किसी भी विधि द्वारा नहीं बांटा जा सकता है। यानी Element के बारे में बताया जा रहा है कि यह प्योरेस्ट एंड सिंपलेस्ट सब्सटेंस होता है। अगर आप जानना चाहते हैं सब्सटेंस क्या है तो आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाएं, वहां आपको सब्सटेंस से रिलेटेड वीडियो का लिंक मिल जाएगा, आप उसे क्लिक करें एंड सब्सटेंस क्या है उसे आप सीख लें। तो बताया जा रहा है कि element purest and simplest substance है। पहली बात कि Element सब्सटेंस है और वह भी purest and simplest, okay, that can not be divided into any other matter by any method. यानी उस प्योरेस्ट एंड सिंपलेस्ट सब्सटेंस को किसी भी मेथड से दूसरे यानी अदर मैटर में बदला नहीं जा सकता है। जैसे आप देखिए हिंदी में लिखा हुआ है, तत्व शुद्धतम और सरलतम पदार्थ होता है। तत्व यानी Element शुद्धतम और सरलतम पदार्थ होता है जिसे किसी भी प्रकार के द्रव्य में यानी मैटर में किसी भी विधि द्वारा नहीं बांटा जा सकता है। For example iron, gold, silver, copper, sodium, oxygen, mercury, carbon etcetera, ये सभी एलिमेंट्स के एग्जाम्पल्स हैं। क्यों? इसलिए कि यह प्योरेस्ट एंड सिंपलेस्ट सब्सटेंस है और इसे किसी भी मेथड से दूसरे मैटर में चेंज नहीं किया जा सकता है। यानी आयरन को आप किसी भी मेथड से गोल्ड नहीं बना सक-, बना सकते एंड गोल्ड को किसी भी मेथड से आयरन में नहीं बदल सकते, ठीक है। एंड ये प्योरेस्ट सब्सटेंस कैसे है ये तो आप समझ सकते हैं। आयरन में आपको आयरन ही मिलेगा, गोल्ड में गोल्ड ही मिलेगा, सिल्वर में सिल्वर ही मिलेगा, तो ये प्योरेस्ट सब्सटेंस है। एंड डिटेल्स में अगर आपको जानना है कि सब्सटेंस क्या है, प्योरेस्ट सब्सटेंस क्या है, तो फिर मैंने पहले ही बता दिया कि आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाएं, आपको लिंक मिल जाएगा और देख लें। ओके, तो iron, gold, silver, copper, sodium, oxygen, mercury, carbon, ये सब प्योरेस्ट एंड सिंपलेस्ट सब्सटेंस है। और इस प्योरेस्ट एंड सिंपलेस्ट सब्सटेंस को, अ, Element, Not element, हाँ यस Element, Element इसलिए कह रहे हैं क्योंकि इसे दूसरे मैटर में चेंज नहीं किया जा सकता है, समझ गए। यानी Element वैसे प्योरेस्ट एंड सिंपलेस्ट सब्सटेंस को कहते हैं जिसे किसी भी मेथड से दूसरे तरह के मैटर में चेंज नहीं किया जा सकता है। जैसे फिर से बता दें, कॉपर को सोडियम में, सोडियम को ऑक्सीजन में, यानी अदर मैटर में चेंज नहीं किया जा सकता है, इसलिए यह प्योरेस्ट एंड सिंपलेस्ट सब्सटेंस तो हुआ ही, साथ में यह Element भी हुआ। Okay, it is of two types, यह दो तरह के होते हैं, मेटल जिसे धातु कहते हैं, नॉन मेटल जिसे अधातु कहते हैं। तो अगर मेटल एंड नॉन मेटल को जानना है तो आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाएं, वहां आपको मेटल एंड नॉन मेटल का, non metal and non metal के वीडियो का लिंक मिल जाएगा, आप देख लें, मेटल एंड नॉन मेटल भी आपको समझ में आ जाएगा। बट इस वीडियो में मेटल एंड नॉन मेटल मैं आपको समझा नहीं रहा हूं, इस वीडियो में मैं आपको Element, mixture एंड compound के बारे में समझा रहा हूं। तो आप Element के बारे में समझ गए और ये भी समझ गए कि इसके टू टाइप्स होते हैं, मेटल एंड नॉन मेटल। अब आइए जानें mixture किसे कहते हैं। Mixture is an impure substance. देख लीजिए, Element में मैंने लिखा था प्योर सब्सटेंस एंड mixture में मैं बता रहा हूं इम्प्योर सब्सटेंस, यानी ये इम्प्योर सब्सटेंस है, ठीक है। Which is made up of two or more than two elements or compounds with any ratio by physical method. यानी बताया जा रहा है कि mixture, पहली बात कि mixture इम्प्योर सब्सटेंस है और दूसरा यह दो या दो से ज़्यादा Element या compound का बना होता है। जान लीजिए mixture में आ, कम से कम दो कंपोनेंट होना चाहिए, मतलब टू कंपोनेंट्स होना चाहिए, मतलब दो अवयव होना चाहिए, और वो दोनों अवयव या तो compound हो सकता है या फिर एलिमेंट्स हो सकता है और या फिर एक Element और एक compound हो सकता है। आइए इसे, और हाँ ये भी बता दें कि mixture फिजिकल मेथड से बनाया जाता है। तो आइए और जानें, हिंदी में देखिए आप लिखा है, मिश्रण वैसे शुद्धतम पदार्थ, मिश्रण वैसे अशुद्ध पदार्थ को कहा जाता है जिसे किसी भी अनुपात में दो या दो से अधिक तत्वों या यौगिकों को मिलाकर भौतिक विधि द्वारा बनाया जाता है। भौतिक विधि यानी फिजिकल मेथड, ठीक है। मिश्रण वैसे अशुद्ध पदार्थ यानी इम्प्योर सब्सटेंस को कहा जाता है जिसे किसी भी अनुपात यानी रेशियो में दो या दो से अधिक तत्वों यानी एलिमेंट्स या यौगिकों यानी कंपाउंड्स को मिलाकर भौतिक विधि यानी फिजिकल मेथड द्वारा बनाया जाता है। इसमें भी वही बात है, ठीक है। यानी बताया जा रहा है कि मिश्रण, यानी बताया जा रहा है कि मिश्रण यानी mixture इम्प्योर सब्सटेंस होता है यानी अशुद्ध पदार्थ होता है और इसमें कम से कम टू कंपोनेंट्स होते हैं, दो अवयव होते हैं और वो दोनों अवयव या तो कम से कम दो अवयव होते हैं और वो दोनों अवयव अगर दो अवयव हैं तो, तो दोनों अवयव या तो Element यानी तत्व हो सकते हैं या दोनों यौगिक यानी compound हो सकते हैं और या फिर उसमें एक यौगिक और एक तत्व यानी एक compound और एक Element हो सकता है। ओके, लेकिन कम से कम दो का होना जरूरी है, तभी मिश्रण कहलाएगा। और मिश्रण में जो, और मिश्रण के बारे में मैंने पहले बता दिया कि यह इम्प्योर सब्सटेंस है यानी कि अशुद्ध पदार्थ है। ओके, और आगे देखिए, mixture is not a new thing. Mixture कोई न्यू थिंग नहीं होता है। जैसे मैं बताऊं कि जैसे वाटर एंड शुगर का आपने mixture बनाया तो mixture कोई न्यू थिंग नहीं है, यानी, अ, यानी कि mixture of water and sugar कोई न्यू थिंग नहीं है। कैसे? तो आप देखें, जैसे अगर आप टेस्ट करें शुगर को तो शुगर स्वीट होता है एंड शुगर एंड वाटर के mixture को अगर आप टेस्ट करें तो वो भी स्वीट होगा। उसी तरह से वाटर, वाटर एक लिक्विड है और साथ ही उसका जो mixture है वो भी एक लिक्विड है, ठीक है। तो इस तरह से हम ये देख रहे हैं कि जो मिक्स-, mixture का वही प्रॉपर्टी है, वही गुण होता है जो उसके कंपोनेंट्स का होता है, जिससे पता चलता है कि mixture कोई नई चीज़ नहीं है। और हाँ, अगर ऐसा होता कि mixture का प्रॉपर्टी कुछ और होता और mixture जिस चीज़ से बना है उसका प्रॉपर्टी कुछ और होता, तो फिर उसे यानी बनने वाले चीज़ को mixture नहीं कहते। मैंने आपको बताया कि mixture कोई न्यू थिंग नहीं होता है, क्योंकि mixture का प्रॉपर्टी वही होता है जो mixture के कंपोनेंट्स का होता है, यानी जिस चीज़ से mixture बनता है उसका प्रॉपर्टी एंड mixture का प्रॉपर्टी सेम होता है, ठीक है। और ये भी बता दिया कि mixture फिजिकल मेथड से बनाया जाता है एंड mixture के कंपोनेंट्स को यानी उसके अवयव्स को यानी उसके मेंबर्स को फिजिकल मेथड से अलग किया जाता है, यानी फिजिकल मेथड से mixture बनाया भी जाता है एंड mixture के कंपोनेंट्स को फिजिकल मेथड से अलग भी किया जाता है। ओके, और आगे आइए, मिश्रण कोई नई चीज़ नहीं हो, होता है। For example brass, steel etcetera, ये सब क्या है? ये सब मिश्रण है यानी mixture है। क्यों? इसलिए कि ब्रास या स्टील इम्प्योर सब्सटेंस है एंड इसमें एक से ज़्यादा कंपोनेंट्स हैं और जो भी कंपोनेंट्स है उसका प्रॉपर्टी और बनने वाले mixture यानी ब्रास एंड स्टील का प्रॉपर्टी सेम होता है। मतलब ब्रास का प्रॉपर्टी और ब्रास जिससे बना है उसका प्रॉपर्टी अप्रॉक्स सेम होता है, स्टील का प्रॉपर्टी और स्टील जिससे बना है उसका प्रॉपर्टी अप्रॉक्स सेम होता है। और दूसरी बात, ब्रास एंड स्टील जिस कंपोनेंट से बनाया जाता है उसमें फिजिकल मेथड को यूज किया जाता है एंड फिजिकल मेथड से जब चाहे ब्रास एंड स्टील के कंपोनेंट्स को अलग कर सकते हैं। ओके, एंड अब आइए आगे जाने।
Mixture is of two types. Mixture के दो टाइप होते हैं, होमोजेनियस mixture जिसे हिंदी में समांग मिश्रण कहते हैं एंड नॉन होमोजेनियस mixture जिसे हिंदी में विषमांग मिश्रण कहते हैं। अगर आप homogeneous mixture and non homogeneous mixture के बारे में जानना चाहते हैं तो आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाएं, वहां इसका लिंक मिल जाएगा और उसे आप समझ लें। ओके, अब आइए जानें यौगिक के बारे में यानी compound के बारे में। ओके, ये this is very important topic. Compound, compound is just adverse means opposite of mixture, यानी यह mixture का जस्ट अपोजिट है, ठीक है। जैसे डे का अपोजिट नाइट होता है एंड नाइट का अपोजिट डे होता है, उसी तरह से mixture का अपोजिट compound एंड compound का अपोजिट mixture होता है, जिस समझा। तो इस तरह से अब आइए जाने compound के बारे में। Compound is a pure substance. देखा आपको mixture में कहा गया था कि वो इम्प्योर सब्सटेंस है और यहाँ बोला जा रहा है प्योर सब्सटेंस, ठीक है। Which is made up of two और more than two elements और compound with fixed ratio by chemical method. देखिए आप कुछ बातें तो देखेंगे कि mixture के जैसा है और कुछ बातें देखेंगे अलग है, ज़्यादातर देखेंगे अलग है। जैसे देखिए compound is a pure substance, तो ये अलग है, which is made up of two और more than two elements और compound, तो ये सेम है। ये बात mixture में भी था, mixture में भी टू और मोर देन टू एलिमेंट्स या कंपाउंड्स होते हैं, इसमें भी टू और मोर देन टू एलिमेंट्स और कंपाउंड्स होते हैं। बट अलग बात यह है विथ फिक्स्ड रेशियो, mixture में, अ, कंपोनेंट्स के, अ, जो रेशियो थे वो फिक्स्ड नहीं थे एंड एंड compound में, अ, कंपोनेंट्स के जो रेशियो है वो फिक्स्ड होते हैं, ठीक है। एंड बाय केमिकल मेथड, और इसे केमिकल मेथड से बनाया जाता है। तो देख लिया कौन कौन सी बातें अलग हैं। mixture में देखा, mixture में impure substance, mixture impure substance होता है, compound प्योर सब्सटेंस होता है, ठीक है। mixture में, अ, जो, अ, कंपोनेंट्स होते हैं यानी जो अवयव होते हैं यानी जो मेंबर होते हैं उसका रेशियो फिक्स्ड नहीं होता है एंड compound में, अ, कंपोनेंट्स के रेशियो फिक्स्ड होते हैं। एंड mixture में, अ, mixture को बनाया जाता है, अ, फिजिकल मेथड से, लेकिन compound को बनाया जाता है केमिकल मेथड से। तो आप देख रहे होंगे ज़्यादातर बातें, ज़्यादातर पॉइंट्स mixture से compound में बिल्कुल अपोजिट है। ओके, तो हिंदी में भी देखिए, यौगिक वैसे शुद्ध पदार्थ को कहा जाता है जिसे एक निश्चित अनुपात में दो या दो से अधिक तत्वों या यौगिकों को मिलाकर रासायनिक विधि द्वारा बनाया जाता है। तो जान लें, compound जिस, अ, कंपोनेंट से बनाया जाता है वो कंपोनेंट्स, अ, या तो, अ, compound जिस, अ, जिस compound जिस कंपोनेंट से बनाया जाता है वो Element भी हो सकता है एंड वो compound भी हो सकता है, ठीक है, अ, साथ में, अ, कोई एक भी हो सकता है, लेकिन कम से कम दो का होना ज़रूरी है, ठीक है। एंड, अ, आगे देखिए, Compound is a new thing, compound एक न्यू थिंग, ये भी अपोजिट है। आपने देखा mixture के बारे में बताया गया था कि वो न्यू थिंग नहीं है, क्यों? इसलिए कि mixture के बारे में मैंने बताया कि mixture का प्रॉपर्टी और वो जिससे बना है उसका प्रॉपर्टी सेम होता है, लेकिन compound में compound का प्रॉपर्टी और compound जिससे बना है उसका प्रॉपर्टी दोनों सेम नहीं होता है, क्योंकि compound is a new thing, compound बिल्कुल नई थिंग होती है, होता है, यानी इसका यानी प्रॉपर्टी उसके कंपोनेंट के प्रॉपर्टी से मिलता नहीं है, ठीक है। For example water, sugar, salt, carbon dioxide etcetera, ये सब एग्जाम्पल है compound के। आइए समझाएं वाटर, जैसे वाटर को एक आ, को ले, इसे हम समझाते हैं। जैसे आपको पता है वाटर हाइड्रोजन एंड ऑक्सीजन से मिलकर बना है, ठीक है, पता होगा आपको। तो हाइड्रोजन एक गैस है, ऑक्सीजन भी गैस है, लेकिन उससे मिलकर वाटर बना, तो वाटर क्या है, लिक्विड है। तो देख लिया आपने, वाटर का property and hydrogen and oxygen का प्रॉपर्टी अलग है। Hydrogen and oxygen are gas but water is liquid. तो यहाँ देखा, यहाँ देखा कि वाटर का प्रॉपर्टी अलग है, बिल्कुल अलग है। इससे पता चलता है कि water is a new thing, तभी हम इसको compound कहेंगे। एक और एक और एग्जांपल से समझें, जैसे आप देखिए वाटर हाइड्रोजन एंड ऑक्सीजन से मिलकर बना है, जिसमें ऑक्सीजन ऑक्सीजन आग को जलाने में सपोर्ट करता है, ठीक है, और हाइड्रोजन में आग लग जाती है, हाइड्रोजन में आग लग जाती है, ऑक्सीजन आग को जलाने में सपोर्ट करता है, बट वाटर वाटर ना तो सपोर्ट करता है और ना ही वाटर में आग लगती है, बल्कि वाटर आग को बुझा देता है। इससे पता चलता है कि वाटर का जो प्रॉपर्टी है, गुण है, फीचर है, विशेषता है, वो बिल्कुल ही अलग है उससे जिससे ये बना है। तो मैंने आपको समझा दिया, इससे आप समझ गए होंगे कि compound का प्रॉपर्टी और, और वो जिससे बना है उसका प्रॉपर्टी बिल्कुल अलग है। इसीलिए हम कहते हैं, हम लोग कहते हैं कि compound न्यू थिंग होता है, यानी compound अलग चीज़ होता है, यानी जिस चीज़ से बना है उससे वो अलग होता है, ठीक है। तो इस वीडियो में आप समझ गए Element के बारे में, compound के बारे में एंड mixture के बारे में, ठीक है। और इसको समझाने के लिए इस इसमें जो भी टर्मिनोलॉजी आया, जैसे मेटल, जैसे नॉन मेटल, जैसे homogeneous mixture, non homogeneous mixture, ये सभी अगर आपको जानने हैं, इसके बारे में भी जानना है तो मैंने आपको पहले ही बताया, फिर बता रहे हैं कि आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाएं, उसका आपको लिंक मिल जाएगा और उसे भी देख लें, ओके। तो आई होप कि आपको ये वीडियो ज़रूर समझ में आएगा। अगर समझ में आता है तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें एंड मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। And I shall say thanks for watching my video, okay.